नमस्कार, apkaakhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। arvindkejriwal के सामने आखिरकार कांग्रेस पार्टी झुक गई और arvindkejriwal ने अपने पत्ते बड़ी चालाकी से, बड़ी चतुराई से खेले। कांग्रेस के सामने कोई विकल्प नहीं छोड़ा सिवाय इसके कि कांग्रेस आम आदमी पार्टी की बात को स्वीकार कर ले। मुद्दा आपको मालूम ही है क्या है, जो दिल्ली की सर्विसेज के ऑर्डिनेंस का मामला है, संसद में उस पर विधेयक आने वाला है अध्यादेश की जगह पर, और उस, उस विधेयक का कांग्रेस समर्थन करेगी या विरोध, कांग्रेस ये कमिट नहीं करना चाहती थी। आम आदमी पार्टी की शर्त थी कि अगर कांग्रेस पार्टी इस अध्यादेश के विरोध में बयान देती है, इसके विरोध में आम आदमी पार्टी के साथ खड़े होने का आश्वासन देती है, बयान देती है, उसके बाद ही आम आदमी पार्टी बेंगलुरु की बैठक में जाएगी। अब इससे समझ लीजिए, ये पटना में ये, ये सब हो चुका था। पटना में arvindkejriwal ने ये शर्त रखी थी और उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस से का बायकॉट करके आए थे कि जब तक कांग्रेस इसकी घोषणा नहीं करती हम नहीं करेंगे। अब इस मुद्दे पर कांग्रेस फंसी है दो राज्यों में, दिल्ली और पंजाब। दिल्ली और पंजाब की इकाई से कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं की बातचीत हुई और उसमें दोनों राज्यों के नेताओं ने बड़ा स्पष्ट रूप से कहा कि अगर arvindkejriwal का साथ दिया तो दोनों राज्यों में पार्टी की हालत और ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। वैसे दिल्ली में कांग्रेस की ज़्यादा हालत ख़राब होने की स्थिति है नहीं, क्योंकि पहले से बहुत ख़राब स्थिति में है। लेकिन पंजाब में कांग्रेस पार्टी अब भी नंबर दो की पार्टी है, आम आदमी पार्टी की प्रतिद्वंदी है। इसके बावजूद कांग्रेस पार्टी ने समर्थन देने का ऐलान किया तो क्यों किया? दो तीन कारण हैं उसके। पहला कारण तो यह है कि दबाव दबाव बनाया arvindkejriwal ने इस तरह से कि पहले कटघरे में खड़ा किया कांग्रेस पार्टी को कि इस मुद्दे पर चुप्पी साध कर या इस मुद्दे पर हमारा खुला साथ न देने का ऐलान न करके कांग्रेस पार्टी एक तरह से भाजपा की मदद कर रही है। अगर कांग्रेस पार्टी वॉकआउट भी करती है या, या एब्सटेन करती है तब भी भारतीय जनता पार्टी की मदद होगी, इसलिए भारतीय जनता पार्टी की मदद करना चाहती है इस मुद्दे पर कांग्रेस पार्टी। कांग्रेस पार्टी आम आदमी पार्टी के साथ खड़े होते हुए नहीं दिखना चाहती थी, लेकिन उसको दिखना पड़ा। तो दबाव एक arvindkejriwal का बना और arvindkejriwal का दबाव के का दूसरा भी पक्ष है, उसकी भी बात करूंगा। दूसरा दबाव बना mamatabanerjee का।
और कहते हैं नीतीश कुमार का भी। ममता बनर्जी ने दबाव बनाया, अगर आप इस बात को नहीं मानते हैं, arvindkejriwal का की जो शर्त है उसको नहीं मानते हैं, तो बेंगलुरु की बैठक में सबसे बड़ी चर्चा का विषय होगा और पूरे मीडिया में देश भर में चर्चा का विषय होगा। आम आदमी पार्टी ने विपक्षी दलों की बैठक का बहिष्कार किया। ये हेडलाइन बनेगी और विपक्षी एकता की बात जो है पृष्ठभूमि में चली जाएगी। अब कांग्रेस पार्टी पर दबाव बढ़ता जा रहा था। कांग्रेस पार्टी ने शनिवार को, इसी शनिवार को बैठक की अपने वरिष्ठ नेताओं की, और उसमें इस मुद्दे पर भी चर्चा हुई, उसमें यूसीसी पर भी चर्चा हुई, इस मुद्दे पर भी चर्चा हुई, और कांग्रेस पार्टी ने कोई स्पष्ट बयान इस बारे में नहीं दिया। उसके बाद ही फिर ममता बनर्जी सक्रिय हुई और उसके बाद केसी वेणुगोपाल को बयान देकर ये कहना पड़ा कि हम इस मुद्दे पर आम आदमी पार्टी के रुख का समर्थन करते हैं। इसके बाद आम आदमी पार्टी ने अपनी कार्यकारिणी की बैठक करके कहा कि कांग्रेस ने हमारा समर्थन कर दिया है अध्यादेश के मुद्दे पर, इसलिए हम बेंगलुरु की बैठक में जाएँगे। तो देखिए, एकदम बात बिल्कुल स्पष्ट हो गई। अब पंजाब में और दिल्ली में, खासतौर से पंजाब की बात करें, पंजाब में ये संदेश चला गया कि आम आदमी पार्टी और arvindkejriwal कांग्रेस के पूरे नेतृत्व पर हावी हैं, जो चाहें वो मनवा सकते हैं, यानी arvindkejriwal की ताकत ज़्यादा है राहुल गांधी से। राहुल गांधी अपने स्टैंड पर कायम नहीं रह पाए और आम आदमी पार्टी दबाव डालने के नए-नए तरीके अपना रही थी। उसने पंजाब में कांग्रेस के जो पूर्व उप मुख्यमंत्री हैं ओपी सैनी, भ्रष्टाचार के आरोप में उनको गिरफ्तार कर लिया अभी पिछले हफ्ते। कांग्रेस पर उसका दबाव था। उसके, उसके अलावा जो है बाकी विपक्षी दलों का लगातार दबाव था कि इस छोटे से मुद्दे पर जिस पर बीजेपी का साथ नहीं देगी कांग्रेस, ये सबको पता है, इसके बावजूद कोई स्पष्ट स्टैंड नहीं ले रही है कांग्रेस पार्टी, तो विपक्षी एकता का जो पूरा पूरा प्रयास है वो खतरे में पड़ सकता है। लेकिन कांग्रेस पार्टी आम आदमी पार्टी के सामने झुकी क्यों, और क्या किसी और के सामने भी झुकेगी? कांग्रेस पार्टी झुकी इसलिए कि ये जो विपक्षी एकता की बैठकें हो रही हैं, दरअसल ये राहुल गांधी का लॉन्चिंग पैड तैयार हो रहा है। राहुल गांधी को 2024 के लिए लॉन्च करना है, इसके लिए ये तैयारी हो रही है। इसीलिए प-, पहली बैठक में पटना में उन, उनको केंद्र में रखा गया, दूसरी बैठक में सोनिया गांधी जा रही हैं उनके प्रोटेक्शन में, उन, उनका बचाव करने के लिए उनके साथ खड़ी होंगी। बहुत से ऐसे नेता हैं जो राहुल गांधी का तो विरोध कर सकते हैं लेकिन सोनिया गांधी का नहीं करेंगे। ये, ये सब तैयारी कांग्रेस पार्टी की चल रही है। कांग्रेस पार्टी के लिए लक्ष्य जो है वो है राहुल गांधी की लॉन्चिंग 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए, और उसमें वो कोई बाधा नहीं चाहती। लेकिन बाधा नहीं चाहती किस कीमत पर?
अगर अगर पंजाब और दिल्ली में कॉम्प्रोमाइज़ कर लेती है कांग्रेस पार्टी, अभी अध्यादेश के मुद्दे पर किया है, अगला कदम क्या होगा? दो तरफा दबाव आएगा, बल्कि तीन तरफा दबाव आएगा। पहला दबाव तो आम आदमी पार्टी का ही होगा कि भाई अगर आप विपक्षी एकता चाहते हैं तो दिल्ली और पंजाब में हमारा साथ दीजिए और यहाँ के कैंडिडेट मत खड़ा कीजिए, जो पुराना स्टैंड है आम आदमी पार्टी का। दूसरा, ममता बनर्जी, उनके कोर कमेटी के नेताओं की बैठक हुई है रविवार को और उसमें ये ये संकेत ममता बनर्जी ने दिया कि वो पश्चिम बंगाल में लेफ्ट और कांग्रेस के लिए कोई सीट छोड़ने को तैयार नहीं है, कोई गठबंधन करने को तैयार नहीं है। उनका बड़ा साफ कहना है कि ये संभव नहीं हो सकता कि हम राष्ट्रीय स्तर पर कांग्रेस पार्टी का साथ दें, समर्थन करें और राज्य में कांग्रेस पार्टी और लेफ्ट पार्टी दोनों मिलकर हमारे खिलाफ चुनाव लड़ें और हमारे खिलाफ बोलें, इस तरह के आरोप लगाएं। ये दोनों चीज़ें साथ-साथ नहीं चल सकती। यही स्टैंड कमोबेश अखिलेश यादव का होने वाला है कि Uttar Pradesh में अगर आपको विपक्षी एकता चाहिए तो Uttar Pradesh में आप हमारे ऊपर छोड़ दीजिए बीजेपी से लड़ाई का मामला। अब सवाल यह है कि कांग्रेस क्या करेगी, कितने कॉम्प्रोमाइज़ करेगी, कहाँ कहाँ समझौता करेगी। अभी कांग्रेस के लिए समस्या ये हो रही कि उसके जो साथी दल हैं उनकी ताकत धीरे-धीरे घटती जा रही है। कई की ताकत घटती जा रही है, कई जो ताकतवर हैं वो साथ आने को तैयार नहीं है। तीन पार्टियां खास तौर से, उड़ीसा में बीजू जनता दल और आंध्र प्रदेश में वाईएसआरसीपी और उसके अलावा तेलंगाना में बीआरएस, ये तीन ऐसी पार्टियां हैं जो कांग्रेस के साथ या बीजेपी के साथ जाने को तैयार नहीं है। तो विपक्षी एकता में जो बड़ा फर्क डाल सकती थी ये तीन पार्टियां, ये तीनों पार्टियां विपक्षी एकता के सारे प्रयासों से दूर हैं। तो छोटे-छोटे दल हैं जो एक लोकसभा, दो लोकसभा सीट के या तीन लोकसभा, चार लोकसभा सीट पर चुनाव लड़ने वाले दल हैं, ऐसे दलों की संख्या बढ़ाई जा रही है। और ऐसे दल ज़्यादातर तमिलनाडु और केरल में हैं। मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि जो नए आठ दल आ रहे हैं वो सब पहले से कांग्रेस या कांग्रेस के समर्थक दलों के साथ थे, तो कोई नया एडिशन होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। उसके बरक्स आप देखिए बीजेपी में ओम प्रकाश राजभर आखिर नाना करते हुए हाँ करके आ गए और घोषणा कर दी। उम्मीद ये की जा रही है, जो बातचीत हुई है, जो सूत्रों से पता चल रहा है, लोकसभा की दो सीटें उनकी पार्टी को मिलेंगी। वो तीन चाहते हैं, एक सीट वो बिहार में चाहते हैं। बिहार में नहीं मिली तो हो सकता है बीजेपी उनको Uttar Pradesh में तीन सीटें दे दे। तो मुझे लगता है कि अगर ओम प्रकाश राजभर को तीन सीटें मिलती हैं तो अपना दल की अनुप्रिया पटेल भी अपनी सीटों की संख्या बढ़ाने की मांग कर सकती हैं। ओम प्रकाश राजभर की मांग है कि घोसी और गाजीपुर ये दो सीटें मिले। अगर बिहार में नहीं मिलती है तो आजमगढ़ या लालगंज की सीट मिले उनको। तो ये ये आगे की बात है। चिराग पासवान ने अपनी चिट्ठी जो बीजेपी अध्यक्ष की गई थी उसको मीडिया में रिलीज़ कर दिया, वो आ रहे हैं साथ में। जीतन राम मांझी पहले से हैं और कौन पार्टियाँ आएंगी ये 18 तारीख को पता चलेगा। यह हो सकता है आज देर शाम तक और पार्टियों के बारे में स्थिति स्पष्ट हो जाए। तो बीजेपी के साथ ऐसी पार्टियां जुड़ रही हैं जो इससे पहले उसके साथ नहीं थी। ऐसा नहीं कि कभी नहीं थी, लेकिन इस समय उसके साथ नहीं थी। ये ज़्यादातर सामाजिक आधार वाले नेता हैं जिनके छोटे-छोटे समूह हैं अपने समर्थन के, और ये ये मिलकर एक एक इंक्रीमेंटल वोट लेकर आते हैं बीजेपी के लिए। तो एक तरफ हालत ये है कि मनाने की, रोकने की कोशिश हो रही है कि सब लोग बैठक में आएँ, इसकी इसके लिए जो है कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ रहा है। तो कांग्रेस पार्टी के सामने आगे आने वाले समय में मुश्किल बढ़ने वाली है। बढ़ने वाली इसलिए है कि जितने क्षेत्रीय दल हैं वो अपनी अपनी डिमांड, उन्होंने देख लिया कि अगर आप दबाव डालें तो कांग्रेस दबाव में आ सकती है। ये रास्ता खोल दिया arvindkejriwal ने। तो अब दूसरा नंबर मैं कह रहा हूँ, फिर से कह रहा हूँ कि mamatabanerjee का आएगा। और कौन-कौन आएगा ये देखने की बात है, लेकिन इतना तय है कि क्षेत्रीय दल जो अपने राज्य में मजबूत हैं, ताकतवर हैं, वो कांग्रेस पार्टी को स्पेस देने का इरादा नहीं रखते। ये है कांग्रेस की सबसे बड़ी मुश्किल। तो विपक्षी एकता की एक सारी जो एक्सरसाइज है वो अंत में क्या स्वरूप लेगी, इसके बारे में अभी कोई स्पष्टता सामने आ नहीं रही है। हो सकता है आज और कल की बैठक में चीज़ें थोड़ा और स्पष्ट हों कि गठबंधन का नाम क्या होगा, गठबंधन का कन्वीनर कौन होगा, गठबंधन के मुद्दे क्या होंगे, ये सब चीज़ें आ सकती हैं। लेकिन इस बैठक से पहले कांग्रेस पार्टी ने शनिवार की अपनी बैठक में ये स्टैंड ले लिया कि वो यूनिफॉर्म सिविल कोड का समर्थन नहीं करती है। तो इस मुद्दे पर अब सवाल ये है कि क्या बाकी जितने जो कहा जा रहा है 24 दल आएंगे, 24 के 24 दल इस मुद्दे पर एक साथ आते हैं, आते हैं या नहीं आते हैं, ये एक सवाल है। ये कांग्रेस के लिए बड़ा सवाल है। अगर इस मुद्दे पर मतभेद दिखाई देता है तो इसका भी नुकसान हो सकता है। लेकिन यूनिफॉर्म सिविल कोड का समर्थन न करने का फैसला करके कांग्रेस पार्टी ने अपने लिए मुझे लगता है मुश्किल खड़ी कर ली है। एक बड़ा वर्ग है इसमें, मुस्लिम समुदाय का भी एक बड़ा वर्ग है जो चाहता है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड आए। उसके खिलाफ अब देखिए बीजेपी के लिए एक नैरेटिव खड़ा हो गया कि हम समर्थन में, हम चाहते हैं कि देश में सभी लोगों के लिए समान कानून हो, कांग्रेस पार्टी उसका विरोध कर रही है। तो कांग्रेस को एक ऐसी पार्टी के रूप में दिखाने की कोशिश जो देश में अलग-अलग समुदायों के लिए अलग-अलग कानून की वकालत करती है। ये मुद्दा आप मानकर चलिए 2024 के लोकसभा चुनाव का बड़ा मुद्दा होने जा रहा है। तो आज और कल यानी 17 और 18 जुलाई, इन दो तारीखों में जो अलग-अलग गठबंधनों की बैठक होने जा रही है, उससे राजनीति की और ख़ास तौर से 2024 के लोकसभा चुनाव की दिशा क्या होगी, इसके बारे में थोड़ी स्पष्टता और आएगी। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। नमस्कार।